एक्ट्रस अदाखान टीवी इंडुस्टी का जाना माना चहरा हैं अदाखान ने सीरियल नागिन से घर-घर में पहचान बनाई अदा जितनी अपनी प्रोफेशनल लाइफ से लाइम लाइट में बनी रहती हैं उतनी ही वो अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी चर्चा में रह दे बैठी थी अदा अंकित को एक कॉमन फ्रेंट की वजह से मिली थी एक पार्टी में दोनों की मुलाकात हुई इसके बाद इनका आपस में मिलना जुलना शुरू हो गया चार साल दोनों ने एक दूसरे को डेट किया लेकिन बाद में ब्रेक अप हो गया इस रिलेशन्श को लेकर ज्यादा ही सीरियस थी वो अपने सारी जिंदगी अंकित के साथ बिताना चाहती थी वही काम के दौरान ही अंकित अपनी को स्टार के करीब आ गए थे रिपोर्ट की माने तो सबने सुहाने लड़कबन के सेट पर अंकित गेरा का रुपल त्यागी के साथ अफेर चुरू हो गया और उन्होंने अदाखान को छोड़ दिया अदाखान ने खोद एक इंटर्वो में बताया था कि अंकित ने उन्हें पार धोका दिया और तीनों भारी एक्ष्न ने रगे हाथों पकड़ा था इंटर्वो के दंदा अदाखानने अपने पर बात करते हुए क कोट्स की माने तो अंकित से अलग होने के बाद अधा पूरी तरीके से तूट गई थी उन्होंने खुद की जान लेने की कोशिश भी की वक्त के साथ उनके जखम भरे और उन्होंने अपनी जिंदगी की नई शुरुवात की कुछ समय पहले खबरे आई थी कि अधा खान वद सेंटर्ड में जॉब की उन्होंने एक एड में काम किया था एक दिन कौफी शॉप में बैठी एदा को एक सीरियल कौफर मिला और उसके बाद उनकी टीवी इंडुस्ट्री में एंट्री हुई लेकिन पहचवान उन्हें सीरियल नागिन से मिली मतादे कि एदा अपने एक् नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टरग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले